तो क्या बोले थो प्रशन में, एन एलिप्स इस लाइडिंग अलोंग दा कोडिन एक्सिस, ठीक है, इव दे फोकाय अफ दा एलिप्स आर वन कमा वन ए थी कॉमा थी, देन एरिया अफ डिरेक्टर सर्कल अफ दा एलिप्स पूछा गया है कितना होगा, तो पहले एक टो डियाग्रम नजाता है, सब्सक्राइड एक्सिस ही यह है, यह यह अग्सिस है, और यह मेरा एक एलिप्स है, तो इसके फोकाय कहां पर है, यह 1,1 है और यह 3,3 है, तो इसके फोकाई यह है, अब देखो इसका सेंटर है, इसका center है 4,4 पर चल्ड 2,2 पर ठीक है तो जिब center इसका 2,2 पर होगा क्यों कि center क्यों अगया midpoint of the foci icon center बोलता है center किता हो गया 2,2 तो radius of circle क्यों क्यों गिता हो जागा यहाँ से लेकिन यहाँ तक distance जो क्यों होता है to root 2 तो यह होगा हमारा radius उस director circle के radius होगा हमारा to root 2 ठीक है तो radius हमको मिल गया तो हमसे क्या बूचा गया था the area of circle तो area of circle क्या होता है pi into r का square तो एकिता हो जाएगा pi into 2 root 2 का whole square तो एकिता जाएगा 8 pi तो required area किता जाएगा हमारा 8 pi देखो कैसा आया दोबार बताता हूँ हमको क्या बोल रहा था यह जो ellipse है वो लाय कर रहा है coordinate axis पर ठीक है और यह दोण axis यह आपसे perpendicular होती है तो आपको यह पता लग जाता है कि इन दोगा intersection जो point होगा वो हमारा एक circle पर लाय करेगा इसका director circle पर लाय करेगा तो अब हमको center मिल गया हमें एक point मिल गया तो distance of the point from the center is called the radius of the circle तो radius आगया हमारा यहां से यहां था का distance जो कि होता है 2 root 2 ठीक है तो radius ने 2 root 2 आगया तो जब distance मिल गया हम लोग को radius मिल गया तो area कितना होता है pi r square तो वहां से आजागा area हमारा 8 pi तो हमारा d option is the correct answer for this question झाल